हेलो दोस्तों, अर्ली फाइनेंशियल AZadi में आपका बहुत बहुत स्वागत है। पाँच पीएसयू कंपनियों के बारे में बात करेंगे जो मार्च के महीने में dividend को declare कर रही है। कॉन्सिस्टेंट dividend पेइंग कंपनियाँ हैं। जब हम इन कंपनियों के बारे में डिस्कस करेंगे, तीन साल का dividend का डेटा एनालिसिस भी दोस्तों इस वीडियो में हम करने वाले हैं और dividend यील्ड की भी एनालिसिस हम इस वीडियो में करेंगे। तो जो पहला नाम है दोस्तों, गेल इंडिया। इंपॉर्टेंट डेट आपको ध्यान में रखनी है, मार्च थर्टीन को जिस दिन dividend declare होगा, twenty first March record date इस dividend की होने वाली है। कॉन्सिस्टेंट dividend हिस्ट्री रही है पिछले कुछ सालों से जो हम देख पा रहे हैं। इनफैक्ट जनवरी वन 2020 में जो एडजस्टेड प्राइस था एटी थ्री रुपीज के आसपास था। तो शेयर प्राइस में बहुत बड़ा यहाँ पर बढ़ावा नहीं हुआ है, लेकिन कॉन्सिस्टेंट dividend दे रही है। इनफैक्ट हमने कुछ दिनों पहले ही पिछले 11 सालों का dividend हिस्ट्री हमने गेल इंडिया की एनालिसिस की थी, जहाँ पर हमने देखा था गेल की तरफ से रेगुलर dividend आ रहा है और कंपनी ने पिछले 11 सालों में चार बार बोनस भी declare किया हुआ है। तो एक बहुत ही अच्छा dividend स्टॉक गेल इंडिया रहा है। तो देखिए, जब हम 2020 की बात कर रहे हैं, सिक्स रुपीज फोर्टी पैसा का dividend, फिर पांच रुपया का dividend और फिर 2000 जो पिछला जो फाइनेंशियल ईयर था दस रुपए का dividend था। फिर बहुत रिसेंट में उन्होंने बोनस भी declare किया हुआ था। तो अभी हमको पता चलेगा कि या कि तेरह मार्च को कि किस हिसाब से जो dividend है वो आने वाला है। तो पहला नाम गेल इंडिया, दूसरा नाम है दोस्तों नालको करके। दोस्तों ये नेशनल एल्यूमिनियम कॉर्पोरेशन है, ओडिशा भुवनेश्वर में हेडक्वार्टर है। यहां पर dividend थर्टींथ मार्च को declare होने वाला है। कांस्टेंट dividend हिस्ट्री उनकी भी रही है और twenty first March ex dividend date है। इन पर भी हमने जो है एनालिसिस की थी। एक चीज हमने एनालिसिस में जरूर जो पाई थी जब हम एनालिसिस कर रहे थे कि dividend कॉन्सिस्टेंट जरूर था, ठीक है, लेकिन क्या हर बार इंक्रीज कर रहा था उस पर डाउट्स थे। कभी इंक्रीज कर रहा था, कभी इंक्रीज नहीं कर रहा था, कभी बहुत कम हो जा रहा था। रीजन थे कि जो प्रॉफिट जो थे वो भी थोड़े साइक्लिकल थे या लंपी थे, कभी प्रॉफिट बहुत ज्यादा, कभी प्रॉफिट बहुत कम। और यहां पर बहुत बड़ा कारण है नेचर ऑफ द बिजनेस. देखिए, ऑयल एंड गैस या फिर जो स्टील कंपनीज, एल्यूमिनियम कंपनीज, जो मेटल जो कहा जाता है, मेटल सेक्टर की कंपनीज बहुत हद तक एक्सटर्नल फैक्टर्स पर डिपेंड करता है। जब बाहर की सिचुएशन बहुत अच्छी हो तो dividend अच्छा मिल सकता है। एग्जाम्पल आपको जैसे मैं देता हूं, जैसे इस साल ऑयल इंडिया या ओएनजीसी की तरफ से रिकॉर्ड dividend मिल रहा है इस फाइनेंशियल ईयर में, लेकिन इंडियन ऑयल, भारत पेट्रोलियम की तरफ से dividend नहीं मिल रहा है क्योंकि तेल के प्राइसेस बहुत ज्यादा थे, कंपनियों को लॉस हुआ। लेकिन के, तेल के प्राइसेस बहुत ज्यादा थे, प्रॉफिट किसको हुआ? ओएनजीसी को हुआ। तो अच्छे dividend इस बार उनकी तरफ से मिल रहे हैं। सिमिलरली एल्यूमिनियम के प्राइसेस बहुत अच्छा होंगे तो नालको को फायदा होगा, थोड़े से नीचे हो जाएंगे जैसे अभी तो थोड़ा नुकसान हो सकता है। इसलिए आप देखिए किस हिसाब से जो dividend है, जैसे जैसे यहां पर देख सकते हैं दो रुपया, तीन रुपया, फिर देखिए पिछला फाइनेंशियल ईयर dividend बिल्कुल डबल से भी ऊपर हो जाता है, साढ़े छह रुपया का dividend है। और अभी जो है हमको पता चलेगा कि किस हिसाब से dividend आएगा। एक चीज बहुत ही इंटरेस्टिंग है कि नालको की तरफ से अभी जनवरी में ही एक रुपया का dividend आया हुआ था। तो अभी देखते हैं कि किस हिसाब से dividend है। अभी शेयर प्राइस आप देखेंगे 82 रुपीस के आसपास में जब ये मैं वीडियो बना रहा हूं। पिछले फाइनेंशियल ईयर को देखें तो साढ़े छह रुपया का जो dividend था उसके हिसाब से तो लगभग आठ परसेंट की dividend यील्ड हो रही है, जो कि एक स्ट्रॉन्ग dividend यील्ड है। लेकिन क्या इस साल भी वैसा dividend आ पाएगा, बोलना थोड़ा मुश्किल है। क्यों? क्योंकि ये साइक्लिकल सेक्टर है और एल्यूमिनियम के प्राइस पर बहुत कुछ डिपेंड करता है। ये साल थोड़ा सा टफ रह सकता है जब हम डिविडेंड्स की बात कर रहे हैं। तीसरा नाम है दोस्तों hudco करके। यहां पर अगर आप देखेंगे फोर्टीन्थ मार्च को dividend declare होने वाला है और twenty first March dividend date होने वाली है। कॉन्सिस्टेंट dividend प्लेयर ये रहा है और अगर आप देखेंगे कि किस हिसाब से उन्होंने dividend दिया है तो मैं एक बिल्कुल पैटर्न देख पा रहा हूं hudco में कि मार्च और सितंबर में dividend आता है। फिर देखिए मार्च और सितंबर 2021 में dividend, फिर एक और मार्च और सितंबर में 2022 में dividend, और अभी फिर से मार्च के महीने में dividend आ रहा है। तो आप देख पा रहे होंगे कि किस हिसाब से मार्च के महीने में dividend एक आता है। और वही मार्च का जो dividend है वो भी आप देखेंगे सरप्राइजिंगली हर साल 75 पैसे का dividend है। देखिए ये सिर्फ मार्च का ही dividend आपको मैं दिखा रहा हूं, 75 पैसे का ही dividend है। मार्च 2022 देखिए 75 पैसे का dividend, सभी dividend 75 पैसे के ही है। फिर एक और जो dividend आता है सितंबर का dividend, वो थोड़ा बड़ा नंबर आता है, जैसे सितंबर 2020 में दो रुपया पैंतीस पैसे का आया, फिर एक रुपया बयालीस पैसे का dividend, फिर पिछले जो साल था दो रुपया पचहत्तर पैसे का dividend. खैर हम लोग कैलकुलेट करेंगे तो साढ़े तीन रुपए का उन्होंने पिछले फाइनेंशियल ईयर में dividend दिया हुआ था। अभी शेयर प्राइस फोर्टी नाइन रुपीज के आसपास में है, तो जो dividend यील्ड जो अभी बैठ रही है, ठीक है, अभी का जो शेयर, शेयर प्राइस के हिसाब से यहां पर सेवन परसेंट की एक स्ट्रॉन्ग dividend यील्ड hudco के शेयर में बन रही है दोस्तों। तो तीन नाम हमने डिस्कस किए, दो नाम और आने वाले हैं। लेकिन एक इंपॉर्टेंट चीज दोस्तों, हम mutual fund का लेटेस्ट portfolio हमने शेयर करना शुरू कर दिया है Telegram ग्रुप में, जहां पर latest mutual fund analysis, stock analysis और personal finance रिलेटेड कंटेंट भी आते रहते हैं। 3200 से ज़्यादा कम्युनिटी मेंबर्स हैं, आप इस कम्युनिटी को भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। ये Telegram कम्युनिटी की जो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है और बहुत रिसेंट में mutual fund के लेटेस्ट portfolio भी आने शुरू हो गए हैं। अगला नाम है दोस्तों mishra dhatu करके, और mishra dhatu में भी जब हम बात कर रहे हैं तो कॉन्सिस्टेंट dividend आ रहा है। 15 मार्च आपको नोट करना है, जिस दिन dividend declare होगा, twenty third March ex dividend date होने वाली है। कॉन्सिस्टेंट dividend आ रहा है कंपनी की तरफ से। आप देखिए मार्च और सितंबर, फिर मार्च और सितंबर, जैसे हमने अभी hudco में देखा था ना, वैसे ही मार्च और सितंबर 2020, 2021, 2022। देखिए सिमिलरली आप देखिए मार्च में 2020 में एक रुपया, फिर 2021 में एक रुपया बीस पैसा, फिर 2022 में एक रुपया छप्पन पैसा। अच्छी चीज तो क्या है, एटलीस्ट hudco में क्या था कि 75 पैसा का जो dividend था वो हर साल आ रहा था। यहाँ dividend march का जो है वो बढ़ रहा है, देखते हैं इस बार वो बढ़ रहा है या नहीं बढ़ रहा है। ओवरऑल अगर आप देखेंगे शेयर प्राइस कुछ दो सौ एक रुपए के आसपास में है। कॉन्सिस्टेंट dividend तो आ ही रहा है सितंबर में, फिर दूसरा dividend का भी एक्सपेक्टेशन रह सकता है, लेकिन dividend यील्ड कॉन्सिस्टेंट है, लेकिन बहुत ज्यादा dividend यील्ड नहीं है, ठीक है, 1.54, क्योंकि देखिए तीन रुपया दस पैसा मिला है, 200 का शेयर प्राइस है, तो बहुत अच्छी तो dividend यील्ड नहीं कही जाएगी, बट स्टिल एक कॉन्सिस्टेंट dividend आ रहा है, एक कॉन्सिस्टेंट टाइम पर आ रहा है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। मार्च में भी आ रहा है, सितंबर पर भी आ रहा है दोस्तों। तो हमने चार नाम डिस्कस किए। अगला नाम है दोस्तों bharat electronics, एक वेल्थ क्रिएटर रहा है, मिड कैप से लार्ज कैप में आई है दोस्तों पिछले कुछ समय में ये कंपनी। अब देख सकते हैं फरवरी में कॉन्सिस्टेंट dividend है, 2021 में आप फाइनल जो है वो dividend देख सकते हैं, इंटरिम और फाइनल dividend. फिर पिछला फाइनेंशियल ईयर भी उनके द्वारा dividend भी था और बोनस भी उन्होंने दिया था, वो जो टू इस टू वन के रेशियो, मतलब एक शेयर था तो आपको दो बोनस शेयर मिले थे। आप 17 मार्च को नोट करके रखिए, जिस दिन bharat electronics की तरफ से dividend आने वाला है। यहां पर कॉन्सिस्टेंट dividend हिस्ट्री उनकी रही हुई है और जनवरी 1 2020 में एडजस्टेड प्राइस 33 रुपीस का आप मान सकते हैं। एक्चुअली में उस समय में शेयर प्राइस 9900 के आसपास में था, चूंकि बोनस उन्होंने दिया है तो इसीलिए मैं ये प्राइस को एडजस्ट कर रहा हूं, ठीक है। नहीं तो कुछ दिनों पहले अगर ये बोनस नहीं आया होता और अभी जो शेयर प्राइस है कितना है, 96 रुपीस के आसपास में है, मतलब ये शेयर प्राइस एक्चुअली में 300 रुपए के आसपास में होता है, लेकिन बोनस के कारण क्या है एक्स्ट्रा शेयर आए हैं और जो शेयर प्राइस है वो घटा हुआ है, ठीक है। तो ये एडजस्टेड प्राइस है, एक्चुअल प्राइस कुछ नाइनटीज हंड्रेड, हंड्रेड के आसपास में था, अभी एडजस्टेड प्राइस 33 रुपीस है। बट dividend की जब हम बात कर रहे हैं, बिल्कुल यहाँ पर जो है bharat electronics है उनकी तरफ से dividend आ रहा है। चूंकि साढ़े चार रुपये का dividend था, अगर मैं एडजस्ट कर देता हूं, जो बोनस एडजस्टमेंट जो आप, जो हम बात कर रहे हैं, ठीक है, तो मैं इसको डिवाइड बाई थ्री कर दूंगा, ठीक है, डिवाइड बाई थ्री कर दूंगा तो डेढ़ रुपया का dividend आ रहा है। तो नाइन्टी सिक्स हंड्रेड रुपीज में डेढ़ रुपया का इस हिसाब से आप dividend मान सकते हैं, जो कि बहुत हाई dividend एक्चुअली में नहीं है, ठीक है, क्योंकि तब आपको एक रुपया में साढ़े चार मिल रहा था, अब तीन रुपया में आपको डेढ़ रुपया मिल रहा है, तो बा-, बात जो है दोनों ही एक है, ठीक है। तो हमने यहाँ पर पांच कंपनियों को एनालिसिस की जिनके dividend बहुत ही रिसेंट में आने वाले हैं। कौन सी कंपनी को लेकर आप एक्साइटेड हैं मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा दोस्तों। धन्यवाद आपके टाइम के लिए। Thank you दोस्तों।